स्क्राइब केजिए हमारी यूट्टीब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दिजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका मेटकल दोस्त और मेरे इस मेटकल दोस्त चैनल में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में आपको हम एक ऐसे सस्ते पेनकिलर के बारे में बताएंगे जो की तरह-तरह की समस्याओं को दूर करने में काफी मदद करता है तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में सुरू से अंत तक और इस वीडियो का फायदा उठाएं साथ ही दोस्तों अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज एक लाइक कर दें आपका एक लाइक हमारे कॉन्फिडेंट को दस गुना बढ़ा देता है इसी तरह की और भी अच्छे वीडियो दुबारा बनाने के लिए तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर लाइक करें तो चलिए दोस्तों ज़्यदा समय नागावाते हुए वीडियो सुरू करते हैं जैसे कि दोस्तों स्क्रीन पे आपको एक पैक दिख रहा है जिसमें RLP टेबलेट है बात करें दोस्तों इसके कमपोजीशन की तो इसमें Aciclofenac 100MG डाला गया है Paracetamol 325MG डाला गया है यानि कि दोस्तों ये मुखेता दो साल्टों से मिल कर बनता है और दोस्तों इसे तीन कैटगरियों में बाटा गया है पहला जो कैटगरी है Antipyretic दूसरा जो कैटगरी है Analygesic और तीसरा जो कैटगरी ड्रक के कैटगरी में बाटा गया है दोस्तों यानि कि इसे तीन तरीके से इस्तमाल किया जाता है Antipyretic का मतलब दोस्तों ये हुआ कि अगर आपको किसी वज़से फीबर हो जैसे कि वाइरल फीबर हो या फिर टाइफाइट का फीबर हो या फिर दोस्तों मलेरिये के बुखार हो उन कंडिशन में इस RLP टेबलिट को लिया जाता है दोस्तों ये काफी सस्ता पड़ता है 10 गोली आपको 30 से 35 रुपे में इसली किसी भी मेटकली स्टोर पे असानी से मिल जाता है चलिए दोस्तों आप बात करें इसके दोसरे कैटगरी के बारे में एनलेजेसिक ड्रग के कैटगरी में भी ये आता है दोस्तों यानि कि दोस्तों अगर आपके बॉड़ी में कहीं भी दर्द हो जैसे कि दात में दर्द हो या हाथ पैरों में दर्द हो या सर में दर्द हो या फिर दोस्तों कान में दर्द हो या फिर आंक में दर्द हो उन कंडिशन में इस टेबलिट के इस्तमाल किया जाता है दोस्तों ये दर्द निवारक के रूप में भी काम करता है तिसरी कैटगरी जो है एंटी एंफलमेटरी ड्रग की कैटगरी में भी इसे लिया जाता है यानि कि दोस्तों अगर आपके बॉड़ी पे कहीं भी किसी वज़े से सूजन की शिकायत हो उन कंडिशन में भी इसे हम ले सकते हैं ये बॉड़ी में सूजन को कम करता है साथ ही दर्द से भी छुटकारा दिलाता है तो ये था दोस्तों RLP टेबलेट के बारे में सब कुछ बात करें दोस्तों इसकी डोज की तो इसका जो डोज है एक एक गोली सूबा साम खाना खाने के बाद इसे लिया जाता है बात करें दोस्तों इसके साइड इफेक्ट की तो दोस्तों इसमें देख लीजिए दो साल्ट है एसीगलोफनेक और पैरसिटमा अगर इन साल्टों से अगर आपको अलर्जी है तो उन कंडिशन में इसका इस्तमाल ना करें इसके लेने से बहुत से लोगों पर इलर्जी की शिकायत होना लालल चकत्ते उबराना खुजलाट होना या लेबर का खराब हो जाना तो इस तरह के कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं जो कि सभी कुन नहीं होता तो यह था दोस्तो RLP टेबलेट के बारे में सब कुछ उमीद करता हूँ कि वीडियो काफी अच्चा लगा होगा तो प्लेज इसे लाइक करिएगा इसे दोस्तों में शेयर कीजिएगा आपका कोई प्रशनी या सुजाओ हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत दन्यवाद